क्रियाएँ। कहना। कहना। इंडेक्स फिंगर होठों पर टच करके आगे की तरफ ले जाते हुए। ये साइन क्यों? क्योंकि जब हम बात करते हैं तब हम मुंह से बोलते हैं, इसलिए। उदाहरण के लिए, उसने तुम्हें बता दिया। कहना। रुकना। रुकना। हाथों की बनावट इस तरह, एक हाथ सपाट रहेगा, दूसरा हाथ उस पर खड़ा रहेगा। ये साइन बहते हुए पानी को रोकने के लिए भी उपयोग होता है। रुकना। रुकना। जानना। जानना। हाथों की बनावट इस तरह, हाथ को थोड़ा मोड़कर माथे के कोने पर एक बार नहीं दो बार टैप करना होगा। उदाहरण के लिए, तुम उस फेमस क्रिकेटर को जानते हो? जानना। याद करना। याद करना। इंडेक्स फिंगर माथे पर और उसके बाद मुट्ठी बंद। ये जो मुट्ठी बंद है इसका मतलब क्या है? कोई भी इंफॉर्मेशन हमें पता है उसे दिमाग में पकड़ के रखना। उदाहरण के लिए, भारत को आज़ादी सन उन्नीस सौ सैंतालीस में मिली थी, तुम्हें याद है? याद करना। भूलना। भूलना। पूरे हाथ को माथे पर फेर कर छोड़ना। ये साइन क्यों? क्योंकि हम कोई भी इंफॉर्मेशन दिमाग से भूल जाते हैं। उदाहरण के लिए, मैं अपनी किताब वहीं भूल गया। भूलना।
बनाना। बनाना। दोनों हाथ की मुट्ठी एक दूसरे पे रख के थोड़ा सा घुमाव देना है। उदाहरण के तौर पर, मैं बाहर जा रही हूँ, तुम खाना बना कर रखना। बनाना।
चलना। चलना। अपने हाथ की दो फिंगर्स को आगे पीछे करके आगे की तरफ बढ़ाना है। ये साइन क्यों? क्योंकि हमारे हाथ की ये दो उंगलियां हमारे पैरों को दर्शाती हैं। उदाहरण के तौर पर, मैं रोज़ सुबह एक्सरसाइज करने के लिए चलती हूँ। चलना।
खाना पकाना। खाना पकाना। हाथ की बनावट इस तरह, मुंह के पास, और जैसे एक बर्तन में चमचे से खाना चलाते हैं उसी तरह हाथ को घुमाना। उदाहरण के लिए, तुम्हें खाना पकाना आता है? खाना पकाना।
लड़ाई। लड़ाई। दोनों हाथों की मुट्ठियाँ आपस में टकराएंगी। चेहरे के हाव भाव गंभीर। एक बार नहीं, दो बार टैप करना होगा। ऐसा क्यों? छोटे बच्चे जिस तरह लड़ते हैं उसी तरह यह साइन है। उदाहरण के तौर पे मैं और मेरा भाई बहुत लड़ते हैं। लड़ाई।
झूठ। झूठ। हाथ की बनावट इस तरह, अंगूठे को नाक पर टच करना है और उंगलियों को थोड़ा हिलाना है। उदाहरण के तौर पर, तुमने केक चुराया है ना? नहीं नहीं, मैंने नहीं चुराया। झूठ बोल रहे हो। झूठ।
होना। होना। हाथ की बनावट इस तरह, एक हाथ की इंडेक्स फिंगर दूसरे हाथ की इंडेक्स फिंगर से टैप करना। उदाहरण के लिए, ये बच्चा रो रहा है, इसे क्या हुआ? होना।
काम। काम। हाथों की बनावट इस तरह। यह साइन क्यों? क्योंकि बहुत पहले बधिर लोग ज़्यादातर कारीगरी का काम करते थे, इसलिए। सिर्फ कारीगरी का काम ही नहीं, इसमें सभी काम, होटल, एयरपोर्ट, कंप्यूटर, मतलब सभी तरह के काम शामिल हैं। उदाहरण के तौर पर मेरे पिताजी काम पर गए। काम।